दोस्तो हर्मान जनमोटसव की बहुत बहुत बदाई आज की वीडियो शुरू करने के लिए कमेंट बॉक्स में अभी जैश्री राम जरूर लिख दें जैश्री राम दोस्तो हमारे हिंदू धर में हर्मान जी की विशेश पूजा अर्चना की जाती है सभी देवी देवताओं में हनमान जी अपने भक्तों से जल्द प्रसन्न होने वाले देवता हैं यदि वो अपने भक्तों से प्रसन्न हो जाएं तो उनकी हर मनुकामना पून कर देते हैं वो इतने दयालू हैं कि उन्हें कभी कष्ट में नहीं देख पाते बजरंग बली की कुंडली में कोई ग्रहदोश है तो वो भी उनकी क्रपा से दूर हो जाता है आज की इस वीडियो में हम आपको बजरंग बली को परसन्न करने के महा उपाय बताएंगे जिसे करने के बाद आप अपने मनोकामना को पूंड कर सकते हैं साथ ही अपने घर को हर परिशानी से बचा सकते हैं तो आईए जानते हैं वो अउपाए क्या है पहला यद encantे हैं कि आपके पास सदैव धनकी बरक्कत बनी रहे कभी धनकी कमी नहों तो आपको उसके लिए करना ये है कि हन्वान जनमोटसव के दिन सुबा उटकर स्नान कर ले और उसके बाद बर्गत के पेड़ के पास जा वहां से एक साफ पत्ता तोड़ ले और उसे साफ स्वच पानी से धो ले अब इस पत्ते को कुछ देर बजरंग वली की प्रतिवा के सामने रख दे और इसके बाद इस पर केसर से श्रीराम लिखे ऐसा करने के बाद उसी पत्ते को लेकर अपने पर्स में रख दे इस उपाय को करने से आपके पास धन की कोई कमी नहीं होती आपका घर धन धानने से भरा रहता है बरकत बनी रहती है लेकिन आपको इस बात का विशेश ध्यान रखना है कि जब ये बरकत के पेड़ का पत्ता पूरी तरह सूख जाए तो उसे लेकर पानी में बहा दे और उसकी जगा इसी नियम के साथ पन्ने पत्ता लेकर रख दे दूसरा बजरंग बली को तुलसी जी विशेश लूप से प्रिया है यदि आप अपने जीवन के सभी दुख दूर करना चाहते हैं जीवन के कश्टों को कम करना चाहते हैं तो हन्मान जन्मोस्व के दिन बजरंग बली को उनके चरणों में तुलसी जी के पत्ते पर सिंदूर से श्री राम लिखकर उन्हें अर्पित करें ऐसा करने से आपके जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो जाएंगे और जीवन में खुशाली आएगी तीसरा यदि आपके जीवन में किसी प्रकार की आर्थिक समस्या है या कोई अन्य बादाएं हैं जो आपको परिशान कर रही है जिसके कारण आप बहुत जादा विचलित हैं चिंतित हैं तो उसके समाधान है तो आपको करणा ये है कि बजरंग बली के बंदिर में जाएं और वहां जाकर एक नारियल ले ले और उसे ले जाकर साथ बार बजरंग बली से उतार कर उनके सामने खोड़ दे ऐसा करने से आपके जीवन की जितनी भी बादाएं हैं वो सभी बिलकुल दूर हो जाएगी अगला उपाय है कि जीवन में सुक शांती बनाए रखने के है और इससे कुंडली में मंगल एवंशनी के अशुप्रभाव भी दूर होते हैं अगला उपाय है यदि आप चाहते हैं बजरंग बली आप से हमेशा प्रसंद रहें उनकी कृपा दश्टी आप पर बनी रहे तो उन्हें प्रसंद करने के लिए आपको ये उपाय जरूर क करना चाहिए आपको करना क्या है कि हन्मान जनमुत्सव के दिन सुबह सुबह उटकर स्नान करके वस्त्रों को धारन करके उसके बाद किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे जाकर शाम के वक्त सरसोक के तेल का दीपक जलाना है और उसके बाद पूर दिशा की और मुक करके ब अगला उपाय है कि यदि किसी वेक्ति के जीवन में शनी का प्रकोब है, शनी दोश से परिशान है और उससे मुक्ति पाना चाहता है, तो उसके लिए उसे करना ये है कि हन्मान जनमस्व के दिन कोईला और काली उड़त को लेकर एक कपड़े में बान देना है, और फिर उस हैते पानी ये किसी नदी में प्रवाहित कर दे, ऐसा करने के बाद भगवान राम का नाम जबे, ऐसा करने से आपके उपर से शनी दोश कम हो जाता है, अगला उपाय है कि यदि आप बेरोजगार हैं, रोजगार की तलाश में घूम रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको कोई का काम नहीं मिल रहा, तो इसके लिए आपको हनवान जी को पान का बीड़ा चड़ाना है, इससे आपका हर कारे सफल होगा, अगला उपाय है, यदि आपके जीवन में धन से जुड़ी समस्याएं चल रही है, आर्थिक इस्तिती सही नहीं है, तो आप इसके लिए हर रोग, र करने से आपकी सभी धन से जुड़ी परेशानिया और आर्थिक समस्याएं हल हो जाएंगी, आपकी आर्थिक इस्तिती में सुधार आएगा, अगला उपाय है, हनवान जी जनमोत्सव से शुरू करके हर मंगलवार बजंग बली की नियम से पूजा पाठ करने से आपके घर क सारे कले कलेश दूर हो जाते हैं, घर में सुक शांती बनी रहती है, आपको रोज, सुभा शाम, सुन्दर कांड का पाठ जरूर चुनना चाहिए, इसे आप अपने फोन में भी लगा कर सुन सकते हैं, इससे आपके घर की सारी नकारात्मक उरजाएं दूर हो जाती हैं, और पैरों में फिटकरी रखें, और पैरों से हटाने के बाद फिटकरी को किसी सुनसान इसान पर फैंक दे, ऐसा करने से आपको सोते समय बुरे सपने नहीं आएंगे, और नहीं आप डरेंगे, अगला जरूरी उपाई बताने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट चैनल पर पहली अगला उपाय है कि यदि मंगलवार के दिन या फिर शनिवार के दिन या फिर हन्मान जद मौसब के दिन आप बजरंग बली को भूंदी का लड़ू या फिर भूंदी का भूग चड़ाते हैं तो इससे भी बजरंग बली बहुत प्रसंद होते हैं और उस व्यक्ते की हर मन नुकाबना पून होती है आशा करते हैं यह जानकारी आपके विशेश काम आएगी और अधिक जानकारियों के लिए स्क्रीन पर दिखने वाली वीडियोज को एक बार जरूर देख लें जैश्री राम